Start with the name of Allah who is the most beneficent and most merciful. Dear students, Assalamu alaikum. आज की इस वीडियो में हम exercise 4.10 का question number 4 और 5 डिस्कस करेंगे। question number 4 है आपके पास the sum of a positive number and its reciprocal is 26 divided by 5, find the number. आपने क्या करना है, सबसे पहले एक नंबर लेट कर लेना है, ठीक है, पॉजिटिव नंबर। तो हम क्या करते हैं, let x be the positive number. X एक पॉजिटिव नंबर ले लिया हमने और उसका रेसिप्रोकल हमें चाहिए, तो उसका रेसिप्रोकल क्या होगा, वन ओवर एक्स, ठीक है। एक्स एक पॉजिटिव नंबर है और वन डिवाइड बाय एक्स उसका रेसिप्रोकल है। अब हमने करना क्या है कि sum of a positive number and its reciprocal, उसके रेसी नंबर जो हमने लिया है उसके रेसिप्रोकल का हमने सम करना है, ठीक है। Positive number and its reciprocal, इन दोनों का हमने क्या करना है, सम, ठीक है। तो वो किसके इक्वल होगा, 26 divided by 5। Okay, first of all आपने क्या करना है, एक नंबर ले लेना है, let x be the positive number, और उसका रेसिप्रोकल ले लेंगे, वो है हमारे पास वन डिवाइडेड बाय एक्स। अब आपने क्या करना है, इन दोनों का क्या करना है, सम। जब इन दोनों का सम करेंगे तो ये किसके इक्वल होगा, 26 डिवाइडेड बाय 5। अब आप यहाँ क्या लिखेंगे, according to given condition, given condition के मुताबिक x plus one और x is equal to 26 divided by 5, ठीक है। दोनों को आपने सम किया तो वो किसके इक्वल है, 26 डिवाइडेड बाय 5। अब आप इसका एलसीएम ले लें, ठीक है, एक्स आ जाएगा, यहाँ पे आ, कोई भी टर्म नहीं है इसके नीचे, तो इसका मतलब 1 है, ठीक है। और या सिंपल ऐसे कर लें, एक्स को मल्टीप्लाई करें तो एक्स स्क्वायर आ जाएगा, प्लस यहाँ पे 1 आ जाएगा। जब यहाँ और यहाँ टर्म सेम होगी तो ऊपर वाली वैल्यू एज it is आप लिख सकते हैं, ठीक है। 1 आ गया और यहाँ पे आ जाएगा is equal to 26 divided by 5। Cross multiplication करें, 5 मल्टीप्लाई होगा एक्स स्क्वायर प्लस 1 से और 26 मल्टीप्लाई होगा एक्स से, तो 26 एक्स आ जाएगा, ठीक है। अब इसे मल्टीप्लाई करें, five x square plus five one ज़ा five is equal to twenty six x. X की टर्म को इक्वल के साइड पे ले जाए ले आएंगे तो ये हो जाएगी माइनस की, five x square minus twenty six x plus five is equal to zero, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, इसकी फैक्टराइजेशन या आप क्वाड्रेटिक फार्मूला भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, अगर फैक्टर्स बना नहीं पा रहे आप, ठीक है। अब फैक्टर्स कैसे बनेंगे, देखिए 5 को 5 के साथ मल्टीप्लाई करें 25, ठीक है। तो अब कोई से ऐसे दो नंबर जिनको मल्टीप्लाई करें तो 25 आए, ठीक है, तो वो हम लेंगे 25 और 1, और माइनस या प्लस करें तो हमारे पास माइनस ट्वेंटी सिक्स आना चाहिए, ठीक है। मल्टीप्लाई करें तो ये नंबर आए, प्लस या माइनस करें तो ये नंबर आए एक्स के साथ वाला। अगर दोनों माइनस के हम ले लें तो minus twenty five minus one minus twenty six बन जाएगा।
ठीक है, और ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव। ओके, तो अब आपने क्या करना है, ट्वेंटी सिक्स की जगह माइनस ट्वेंटी सिक्स एक्स की जगह आप लिख देंगे minus twenty five x minus x plus five is equal to zero और five x square as it is आ जाएगा, ठीक है। अब आप इनमें से क्या कॉमन ले सकते हैं, five x, five x common लेंगे तो यहाँ रह जाएगा एक्स माइनस फाइव और अब ब्रैकेट के अंदर जो भी टर्म है उसको एज इट इज़ यहाँ पे राइट कर दें आप। अब देखिए आपको क्या चाहिए, यहाँ पे माइनस एक्स चाहिए जबकि आपके पास प्लस एक्स है। बस सिंपल आपने क्या करना है, माइनस वन से मल्टीप्लाई करवा दें तो ये माइनस एक्स बन जाएगा, minus minus plus one five ज़ा फाइव, ठीक है। जब आपको पता चल जाए कि यहाँ पे आपके पास सेम आ रहे हैं और आपकी मल्टीप्लिकेशन करने से इस स्टेप को मल्टीप्लाई करने से ये स्टेप अगेन बन रहा है तो इसका मतलब आप फैक्टराइजेशन सही कर रहे हैं, ठीक है। अब एक मरतबा ब्रैकेट के अंदर वाली टर्म लिख लें एक्स माइनस फाइव और ब्रैकेट के बाहर वाली लिख लें five x minus one is equal to zero, x minus five is equal to zero और five x minus one is equal to zero. यहाँ से एक्स क्या आ जाएगा फाइव और यहाँ से एक्स क्या आएगा five x is equal to minus one equal के इस साइड पे आ जाएगा तो हो जाएगा प्लस का और फाइव इस साइड पे आके हो जाएगा डिवाइड, तो एक्स क्या आ जाएगा यहाँ से वन डिवाइड बाय फाइव। तो रिक्वायर्ड नंबर क्या होंगे आपके पास फाइव और वन ओवर फाइव, ठीक हो गया। नाउ हम मूव करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपके पास a number exceed its square root, एक नंबर बढ़ रहा है अपने स्क्वायर रूट से, ठीक है। A number exceed its square root by fifty six. एक आपने सबसे पहले तो एक नंबर ले लें, लेट द नंबर, एक नंबर ले लिया आपने एक्स, ठीक हो गया। अब आपने क्या करना है, अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन आपका जो ये नंबर आपने लिया हुआ है ये एक्सीड करता है, ठीक है, बढ़ रहा है इट्स स्क्वायर रूट से, अपने स्क्वायर रूट से, मतलब ये इसका आप स्क्वायर रूट ले लेंगे और ये इसमें ऐड क्या कर देंगे फिफ्टी सिक्स, ठीक हो गया। According to given condition, condition के मुताबिक ये जो आपने नंबर लिया था एक्स वो आ, उसका आप ले लेंगे स्क्वायर रूट और उसमें ऐड क्या कर देंगे फिफ्टी सिक्स। जब आप ये इक्वेशन बना लेंगे तो आगे आपके लिए सॉल्व करना बहुत ईजी हो जाएगा, ठीक है। अब इसे दे दें क्वेश्चन नंबर वन का नाम। अब आपने क्या करना है, यहाँ पे x है और फिफ्टी सिक्स को इक्वल के साइड पे ले माइनस फिफ्टी सिक्स हो जाएगा और ये हो जाएगा आपके पास is equal to square root x रह जाएगा, ठीक है। अब आपने क्या करना है, ये स्क्वायर रूट यहाँ से ख़त्म करना होगा। इसके लिए आप क्या करेंगे, स्क्वायर लेंगे, तो आप यहाँ लिखेंगे taking square on both side, ठीक है। स्क्वायर लेंगे तो x minus fifty six whole square आ जाएगा, ठीक है। ये स्क्वायर रूट मैंने जो है गलती से लगा दिया था, स्क्वायर रूट बाय मिस्टेक लग गया मुझसे, ठीक है। X minus fifty six whole square आ जाएगा और यहाँ पे भी x का आपने स्क्वायर ले लेना, ठीक है। स्क्वायर रूट एक्स आपके पास पहले था, आपने जस्ट इनका स्क्वायर लिया बोथ साइड पे, ठीक है। ये स्क्वायर रूट का साइन नहीं आएगा, ठीक है। यहाँ से a minus b whole square का फार्मूला ओपन करें, ए स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर, फिफ्टी सिक्स का स्क्वायर क्या आएगा आपके पास three thousand one hundred thirty six minus two a b, a की जगह है एक्स, बी की जगह है आपके पास fifty six is equal to zero.
सॉरी ज़ीरो नहीं एक्स, ये स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल, तो यहाँ आ जाएगा आपके पास एक्स, ठीक है। अब देखें x square plus three thousand one hundred thirty six minus fifty six को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन हंड्रेड ट्वेल्व एक्स आ जाएगा और ये एक्स इक्वल के इस साइड पे आ जाए, आके माइनस एक्स बन जाएगा और यहाँ रह जाएगा is equal to zero. X square और एक्स वाले टर्म्स को कर लें तो ये minus one hundred twelve minus one minus one hundred thirteen x plus three thousand one hundred thirty six, ठीक है, इज़ इक्वल टू ज़ीरो। अब आपने क्या करना है, यहाँ से एक्स की वैल्यूज़ फाइंड करनी है, या तो फैक्टराइजेशन कर लें या फिर क्वाड्रेटिक फार्मूला यूज़ कर लें। तो बहुत बड़ी वैल्यू है, फैक्टराइजेशन भी मुश्किल है और सबसे आसान तरीका तो यही होता है, ठीक है, फार्मूला यूज़ कर लें, क्वाड्रेटिक फार्मूला। ए होता है आपके पास एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट जो कि है वन, बी होता है एक्स का कोफिशिएंट जो कि है आपके पास माइनस वन हंड्रेड थर्टीन और सी होता है आपके पास ये कांस्टेंट टर्म, ठीक है। अब आपके पास फार्मूला क्या होता है, x is equal to minus b plus minus square root b square minus four a c divide by two a. अब आपने क्या करना है, यहाँ पे वैल्यूज पुट कर दें, बी की जगह माइनस वन हंड्रेड थर्टीन और ये माइनस फार्मूले का प्लस माइनस बी की जगह minus one hundred thirteen square minus four a था आपके पास वन और ए सी था आपके पास three thousand one hundred thirty six divide by two a, a की जगह आपने वन पुट कर दिया, ठीक है। सिंप्लीफाई करें, minus minus plus one hundred thirteen plus minus इसका स्क्वायर लेंगे तो आपके पास एक तो माइनस प्लस हो जाएगा और वन हंड्रेड थर्टीन का स्क्वायर <clears throat> ये आ जाएगा आपके पास, माइनस फोर को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास ये टर्म आ जाएगी, ठीक है, डिवाइड बाय टू वन ज़ा टू। अब क्या करना है आपने, इसमें से ये टर्म माइनस करेंगे तो आपके पास रह जाएगा टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, बाकी एज इट इज़ आ जाएगा और टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट क्या होता है फिफ्टीन। अब आपने क्या करना है, एक मरतबा प्लस में इसे सॉल्व करेंगे और एक मरतबा माइनस में, प्लस में लिखेंगे x is equal to one hundred thirteen plus fifteen by two और माइनस में क्या आ जाएगा, यहाँ पे बस माइनस आ जाएगा, ठीक हो गया। प्लस करेंगे तो आपके पास बन जाएगा one hundred twenty eight divide by two और यहाँ से टू पे डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा x is equal to sixty four. Minus करेंगे वन हंड्रेड थर्टीन में से फिफ्टीन तो आ जाएगा नाइन्टी एट, नाइन्टी एट को टू पे डिवाइड करेंगे तो आपके पास आ जाएगा फोर्टी नाइन। आपके पास क्वेश्चन में रेडिकल फॉर्म थी, मतलब स्क्वायर रूट था तो वो आपके पास रेडिकल फॉर्म थी, ठीक है। अब आपने क्या करना है, ये जो एक्स की वैल्यूज़ आई हैं इन्हें आपने पुट करना है अपनी इक्वेशन नंबर वन में, जो आपने इक्वेशन बनाई थी x is equal to square root x plus fifty six, ठीक है। तो वहाँ पे x, यहाँ पे x था, x की जगह सिक्सटी फोर पुट कर दिया, यहाँ पे स्क्वायर रूट x था तो सिक्सटी फोर आ जाएगा स्क्वायर रूट में प्लस फिफ्टी सिक्स। सिक्सटी फोर का स्क्वायर रूट आपको पता है एट होता है, ठीक है, प्लस फिफ्टी सिक्स एट प्लस करेंगे फिफ्टी सिक्स में एट तो sixty four is equal to sixty four, ठीक है। यहाँ से इक्वेशन सेटिस्फाई हो गई। यहाँ पे आप एक्स की जगह आपने पुट करना था forty nine, forty nine is equal to यहाँ पे था square root x, square root x की जगह आ गया square root forty nine plus fifty six. आपको पता है फोर्टी नाइन का स्क्वायर रूट सेवन होता है, ठीक है। सेवन में से sorry seven plus fifty six करेंगे तो आ जाएगा sixty three. Forty nine is not equal to sixty three, ठीक है। तो जब ये यहाँ, यहाँ पे आपके पास एक्स की वैल्यू फोर्टी नाइन पुट करने से सेटिस्फाई नहीं हो रही इक्वेशन, तो आपका रिक्वायर्ड नंबर क्या होगा, सिक्सटी फोर। तो आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, required number is sixty four. I hope, uh, कि ये दोनों क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ आ गए होंगे। अगर कोई बात समझ नहीं आई तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।